हमारे हिंदुस्तान में पहले आपने सुना होगा पुराण हुआ करते थे, अठारह पुराण। अब घट करके कम ही रह गए, बाकी खो गए हैं। उपनिषद बहुत सारे जला दिए गए, जो संग्रहालय में सुरक्षित थे काशी में, तो वहाँ कहते हैं कि महीनों आग लगी रही है, इतनी किताबें जलाई हैं औरंगजेब ने, महीनों आग लगी रही है। काफ़ी लिटरेचर नष्ट कर दिया गया, पर फिर भी जितना बाकी है तो उससे हम लाभ ले सकते हैं। और भगवान ने जैसे वचन दिया गीता में कि अनादिकाल में भी ये धर्म लुप्त होता आया है, इसी तरह के लोगों ने धर्म की किताबों को नष्ट किया है और धार्मिक ग्रंथ नष्ट हो गए। तो फिर मैं, भगवान ने कहा, मैंने ये ज्ञान सूर्य को दिया, इक्ष्वाकु को दिया, राजा मनु को दिया। इस तरह भगवान बता रहे हैं इस समय समय पर ये लुप्त होता रहा है और मैं समय समय पर स्वयं अवतरित होकर इस ज्ञान को राजा लोगों को देता रहा हूँ, क्योंकि राजा लोग फिर आगे प्रजा में फैलाते हैं और राजा ही किताबों को छपवा सकता है, किताब को छपवा कर डिस्ट्रीब्यूट करेगा या मार्केट में जाएगी या फ्री देगा। तो ये कार्य जो है राजा लोग क्या करते हैं, तो भगवान स्वयं अवतरित होकर के ज्ञान देते हैं। तो भले लुप्त हो जाए, भले जला दे, कोई कुछ कर दे, भगवान स्वयं फिर आ जाते हैं, फिर उसी तरह का वो करते हैं सारा, मतलब सत्संग, प्रवचन और लिटरेचर का बनाना, ऋषि लोगों को बताना, तो सारा कुछ फिर से छाप दिया जाता है। कितना भी कोई कुछ भी करे, सदा के लिए तो नष्ट कोई कर ही नहीं सकता, टेम्पररी होता है ये सब। इन्हीं पुराणों में एक पुराण है श्री नारद महापुराण। उसके उत्तर भाग में महर्षि वशिष्ठ मानधाता को एकादशी व्रत की महिमा सुनाते हैं। पहले उन्होंने प्रार्थना की है कि भगवान विष्णु सर्वशक्तिमान हैं, इस संसार के पालना करने वाले हैं और वे अपनी चारों भुजाओं से सारी प्रजा की रक्षा करते हैं, वे हमारी भी रक्षा करें। गुरु शिष्य हमेशा प्रार्थना करके तब उनका यज्ञ, सत्संग इत्यादि शुरू होता है। मानधाता वशिष्ठ जी से पूछते हैं, द्विजोत्तम, हे ब्राह्मणों में श्रेष्ठ, जो भयंकर पाप रूपी सूखे या गीले ईंधन को जला सके, ऐसी अग्नि कौन है? ऐसी अग्नि कौन सी है जो सूखे ईंधन को तो जलाई दे, गीले को भी जला दे? यह बताने की कृपा करें। ब्रह्मपुत्र विप्र शिरोमणि, तो मानधाता पूछ रहे हैं वशिष्ठ जी से कि तीनों लोकों में त्रिविध पाप ताप के निवारण का कोई भी ऐसा सुनिश्चित उपाय नहीं है जो आपको ज्ञात न हो।
अज्ञानावस्था में किए हुए पाप को शुष्क और जानबूझकर किए हुए पाप को आर्द्र कहा है। यह भूत वर्तमान अथवा भविष्य कैसा ही क्यों ना हो, किस अग्नि से दग्ध हो सकता है यह जानना मुझे अभीष्ट है। तो तीन काल, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल, इन्हीं में हम सोच सोचकर विचारों के द्वारा आगे पीछे की सोचकर कर्म बनाया करते हैं, पाप करते हैं। तो ये पाप कैसे दग्ध हों? फिर कुछ पाप होते हैं जो जानबूझकर हम करते हैं, कुछ पाप होते हैं जो अनजाने में कर जाते हैं। तो अज्ञानावस्था में किए हुए पापों को शुष्क कहते हैं और जानबूझकर किए हुए पापों को आर्द्र कहते हैं। तो दोनों प्रकार के पाप कौन सी अग्नि से नष्ट होते हैं, कृपया कर बताएँ। वशिष्ठ जी कहते हैं, नृप श्रेष्ठ, हे राजाओं में श्रेष्ठ, सुनो, जिस अग्नि से शुष्क अथवा आर्द्र पाप पूर्णतः दग्ध हो सकते हैं वह उपाय बताता हूं। जो मनुष्य भगवान विष्णु के दिन यानी एकादशी तिथि आने पर जितेंद्रिय होकर उपवास करके भगवान मधुसूदन की पूजा करता है तो कैसे पाप ताप नष्ट होते हैं? दो प्रकार के पाप बताए, जाने में अनजाने में, और तीन काल, भूत वर्तमान भविष्य, इनमें पाप होता है, हम लोग करते हैं, चाहे विचार से करें चाहे कर्म से करें। आगे आने वाले समय में मैं इस फलाने का ये अनिष्ट कर दूंगा, ऐसा किसी ने संकल्प कर लिया, पाप कर लिया, अपने स्वरूप आत्मा को भूला, सामने भी भगवान है, हर रूप में भगवान है, ये भी भूला, यानी ज्ञान है ही नहीं, अज्ञानवश पूरा ज्ञान है। तो कैसे भी पाप हों, इनको नष्ट करने का क्या उपाय है? तो वशिष्ठ मुनि कहते हैं कि इनको नष्ट करने का उपाय है भगवान विष्णु के दिन यानी एकादशी को जितेंद्रिय यानी अपनी इंद्रियों पे संयम करके, फिर उपवास करके। उपवास किस प्रकार किया जाए वो अलग-अलग तरह से होता है। उपवास यानी भोजन न किया जाए, भजन किया जाए। उपवास करके भगवान मधुसूदन की पूजा करता है। फिर उपवास का दूसरा अर्थ हुआ भगवान के पास बैठना, भगवान मधुसूदन भगवान कृष्ण। वह पापों को धो बहा देता है, उससे सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। तो ये एकादशी का जो व्रत है इसको करने की महिमा बता रहे हैं कि सारे पाप और सारे ताप, त्रिविध ताप और दो प्रकार के पाप, ये सब जलकर भस्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। राजन, एकादशी नामक अग्नि से पातक रूपी ईंधन सौ वर्षों से संचित हो तो भी शीघ्र ही भस्म हो जाता है। मतलब कितने ही पाप किसी ने इकट्ठे किए हों, जैसे मान लीजिए इतना ईंधन इकट्ठा है किसी के पास कि सौ साल तक जलाता रहे तो खत्म ना हो, बोला, इतने पाप किसी के इकट्ठे इतना ईंधन मतलब पहाड़ पहाड़ के समान। तो पहाड़ के समान किसी के पाप हों, वो भी शीघ्र ही, जल्दी एकादशी व्रत रखने से भस्म हो जाते हैं। हम लोग अभी थोड़ा एकादशी व्रत ठीक से नहीं रख रहे हैं, ठीक से रखा जाए तो इसकी महिमा बहुत है। नरेश्वर, हे नरों में श्रेष्ठ, राजा मानधाता को कह रहे हैं, मनुष्य जब तक भगवान पद्मनाभ के शुभ दिवस एकादशी तिथि को उपवास पूर्वक व्रत नहीं करता, तभी तक इस शरीर में पाप ठहर पाते हैं। बोला, पाप है किसी के मन में, शरीर में, तो तब तक ठहर रहे हैं जब तक एकादशी व्रत नहीं करता कोई। सहस्त्रों अश्वमेघ और सैकड़ों राजसूय यज्ञ, बोला हजारों के हिसाब से कोई अश्वमेघ यज्ञ करे, घोड़ा छोड़े, कोई न पकड़े, वापस लौटावे तो यज्ञ करे, यानी वो राजेंद्र है, राजाओं में इंद्र, यानी सबको जीत लिया है जिसने, वो एक हजार इस तरह के यज्ञ करे और सौयों राजसूय यज्ञ करे। राजसूय यज्ञ में अपना सब कुछ शायद दे देना होता है, सारा कुछ अर्पण कर देना होता है ब्राह्मणों को, तो भी एकादशी व्रत के सोलह में, जैसे एक रुपए में सोलह आने होते हैं, तो एक आना बराबर भी इन सब का महात्म नहीं है जितना महात्म एकादशी व्रत का है। एकादश इंद्रियों द्वारा ग्यारह इंद्रियां हैं हमारी, हाँ, हमने तो दस ही इंद्रियां सुनी है, हाँ ग्यारहवां मन, ये सब इंद्रियों के साथ जुड़ जाता है, सब गड़बड़ घोटाला जो कराता है वो ग्यारहवां मन। तो ये एकादश इंद्रियों द्वारा जो पाप किया जाता है, मन सब इंद्रियों से मिलकर के पाप करता है, ग्यारह तरह से पाप हो जाते हैं, वह सब का सब एकादशी के उपवास से नष्ट हो जाता है। किसी ने कितने भी कर्म किए हों, वो सारे के सारे पाप कर्म एकादशी व्रत के द्वारा नष्ट हो जाते हैं। राजन, यदि किसी दूसरे बहाने से भी एकादशी को उपवास कर लिया जाए, बोला कोई कह दे कि भाई कर लो, कोई बहाना बन जाए, तुम्हारी लड़की की शादी हो जाएगी, एकादशी का व्रत कर लो, कोई ऐसे कह दे और वो रख ले, चलो एकादशी का व्रत करते हैं, हमारी लड़की की शादी हो जाएगी। अब शादी <laughs> हुई ना हुई पता नहीं, वो तो बात अलग है। कह रहे किसी बहाने से कोई एकादशी का उपवास कर ले तो भी यमराज के दर्शन नहीं होंगे उसको।
यानी वो तो छोटी सी बात कह रहा है, लड़की की शादी तो हो ही जाएगी, आजकल लड़कियाँ अपने पसंद से भी कर लेती हैं, नहीं कर लेती तो अरेंज मैरिज हो जाती है, नहीं होती तो अपना टी स्कूल किसी कॉलेज में लेक्चरर हो जाती हैं, क्या करना है शादी करके, सब तरह से काम चलता है, ऐसे कर लो तो वैसे कर लो तो हो जाए तो नहीं हो जाए तो, तो कह रहे हैं वो तो वो तो काम हो ही जाते हैं दुनिया के, उसकी इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन यमराज के दर्शन ना हो किसी को, ये तो बहुत ही बड़ी बात है, जीवन सफल हो गया। तो यह एकादशी स्वर्ग और मोक्ष को देने वाली है। कह रहे हैं जिसको स्वर्ग चाहिए वो स्वर्ग मांग ले, जिसको मोक्ष चाहिए वो मोक्ष मांग ले। हमको भगवान चाहिए हम भगवान मांग लेंगे। एकादशी का व्रत करो। राजन, एकादशी का व्रत करने से भगवान विष्णु का धाम अनायासी प्राप्त हो जाता है। एकादशी को उपवास पूर्वक रात में जागरण करने से, एक तो दिन में कीर्तन करे और रात को जागे और भगवान का स्मरण करे, कीर्तन कर सके तो करे, न कर सके पड़ोसी कहें क्या शोर मचा रखा है तो चुपचाप कर ले, नाम जप कर ले, भगवान का भजन करे, भगवान के लिए जागे, जितनी देर जाग सकता हो। देखिए स्वास्थ्य खराब करना तो ठीक नहीं है, आजकल थोड़ा ऐसी कमजोर लोग हो गए हैं, जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, रात भर जागेंगे तो दिन भर सोएंगे फिर, तो इसलिए जैसा भी हो सके है ना, यहाँ तो कहा है कि रात को जागे, रात को जागे और भगवान का ध्यान करे। तो रात में जागरण करने से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो भगवान विष्णु के लोक में जाता है। राजेंद्र, एकादशी व्रत करने वाला पुरुष मातृकुल, पितृकुल तथा पत्नी कुल की दस दस पीढ़ियों का उद्धार कर देता है। मतलब अपनी माँ के कुल, नानी साइड के सारे, और पिताजी और बाबा साइड के सारे, और बोले पत्नी के भी साइड के, कितनी बढ़िया बात है, दस दस कुल तर जाते हैं जो कोई व्यक्ति एकादशी का व्रत करता है। जो मनुष्य आदर पूर्वक एकादशी व्रत करता है वह माता के उदर में प्रवेश नहीं करता, यानी उसकी मुक्ति हो जाती है, दोबारा जन्म मरण में नहीं जाता है। अनेक पापों से युक्त मनुष्य भी निष्काम या सकाम भाव से यदि एकादशी का व्रत करता है तो वह लोकनाथ भगवान विष्णु के अनंत पद यानी वैकुंठ धाम को प्राप्त कर लेता है। कह रहे निष्काम भाव से करो, बहुत बढ़िया, मन में सकामता भी है तो भी कह रहे हैं कोई बात नहीं, एकादशी का व्रत तो तुम कर ही रहे हो ना, एकादशी का व्रत करो, वो अपने आप में पूर्ण है, तुमको तारेगा।